Sarkari Aadmi यूट्यूब चैनल पर स्वागत है आपका।
सभी सरकारी कर्मचारियों, pension भोगियों, सैन्य कर्मियों से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ताकि लेटेस्ट गवर्नमेंट अपडेट से हम आपको अवगत करा सकें। दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो के थंबनेल में देख चुके हैं, आज के इस वीडियो के अंदर हम पेंशनर/फैमिली पेंशनर के लिए यहाँ पर CPAO यानी central pension accounting office Bhikaji Cama place के द्वारा एक महत्वपूर्ण अपडेट दिया गया है, जिसके अंदर fresh as well as revision of pension cases के जल्द से जल्द यहाँ पर भुगतान को लेकर यहाँ पर आदेश दिए गए हैं। वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि यहाँ पर क्या प्रोसीजर अपनाया जाने वाला है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें। वीडियो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि वो भी इनके बारे में जान सके। तो चलिए दोस्तों, आपका कीमती वक्त न जाया करते हुए आज के हमारे वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं 19 अगस्त 2019 की लेटेस्ट अपडेट है ये CPAO department of expenditure के द्वारा यहाँ पर ये महत्वपूर्ण ऑफिशियल मेमोरेंडम दिया गया है, जिसके अंदर फ्रेश एज वेल एज जो हमारे रिवाइज pension भुगतान के केसेज हैं उनमें जो यहाँ पर अब तक E-PPO प्रणाली चली आ रही थी उसमें जो बदलाव किया गया है उसके बारे में इन्होंने यहाँ पर जानकारी दी है, जिसकी कॉपी जो है इन्होंने हेड ऑफ ऑल CPPC जितने भी ऑथराइज्ड बैंक है उनको भेज दी है। इसी तरह जितने भी government business division of all banks हैं उनको भी इनकी कॉपी भेज दी गई है। सभी आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर CGA को भी इनकी प्रतिलिपि भेज दी गई है। चलिए जानते हैं इसके अंदर यहाँ पर इन्होंने क्या आदेश दिए हैं। इनका कहना है अब तक जो हमारे पेंशनर हैं उनके pension प्रोसेसिंग को लेकर यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिकली E-PPO project start किया गया है। इसका पूरा मकसद यहाँ पर जो pension प्रोसेसिंग है उसको डिजिटाइज करना है। अब जो E-PPO system यहाँ पर ऑनलाइन प्रोसेसिंग ऑफ pension जो केसेस हैं उसमें जो मेन यहाँ पर मूवमेंट होता है, सबसे पहले यहाँ पर E-PPO को हेड ऑफिस जो ऑन मतलब ऑनलाइन डाटा जो है हेड ऑफिस से पी एंड अकाउंट ऑफिस जाता है। पे एंड अकाउंट ऑफिस यानी PAO इसको CPAO को भेजता है और CPAO इसको आगे फॉरवर्ड करता है बैंक को। इसमें जो भी हमारे डाटा है, चाहे वो फ्रेश केस है या फिर रिवीजन ऑफ pension केसेज हैं, उसका इसी टाइप में मूवमेंट होता है। लेकिन अभी सिस्टम के अंदर यहाँ पर चेंज किया गया है, मतलब यहाँ पर इस मूवमेंट के according HO, PAO, CPAO और बैंक अपना अपना रिस्पेक्टिव रोल यहाँ पर अदा करते हैं। मेन ऑब्जेक्टिव यहाँ पर इस एक्सरसाइज का है कि एक सीमलेस ट्रांसमिशन हो जाए हमारे pension का, इलेक्ट्रॉनिकली सीधा यहाँ पर हेड ऑफिस से डायरेक्टली बैंक के पास चला जाए ताकि pension पेमेंट में ज़्यादा देरी ना लगे।
प्रेजेंट सिस्टम के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो सेंट्रल सिविलियन सिविलियन हमारे पेंशनर हैं, उनकी pension को यहाँ पर online P F M S mode से यहाँ पर ट्रांसमिट किया जाता है और जो E-PPO है उसको यहाँ पर पे एंड अकाउंट ऑफिस को भेज दिया जाता है और उसके बाद यहाँ पर सी पी ए ओ यहाँ पर फॉरवर्ड कर दिया जाता है। अब ये डिसाइड किया गया है कि जो E-PPO है वो हमारे बैंक को डायरेक्टली यहाँ पर भेज दिया जाए ताकि जो उनका डाटा है, pension सॉफ्टवेयर है, उनको आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो अपडेट कर लें। जो फिजिकल पीपीओ होगा उसकी बुकलेट एसएसए के साथ प्रेस जो भी pension केसेज हैं उनकी वो कंटिन्यूसली यहाँ पर जितने भी बैंक हैं वहाँ पर भेज दी जाए और जो पैरेलल जो सिस्टम है आ, मतलब जितने भी बाकी बैंक हैं उनको इसकी हार्ड कॉपी सॉफ्ट कॉपी यहाँ पर भेज दी जाएगी, फिजिकल कॉपी, और उसके बाद सिस्टम जब तक स्टेबलाइज नहीं हो जाता है तब तक इसी कॉपी से यहाँ पर पीपीओ जनरेट किए जाएंगे। अब ये क्लैरिफाई कर दिया है कि जो डिटेल यहाँ पर दी गई है फिजिकल बुकलेट ऑफ पीपीओ के अंदर वो यहाँ पर सैक्रोसेंट है और इन केसेस को मतलब कि यहाँ पर पीडीएफ और एक्सएमएल फाइल के अंदर अगर कोई भी यहाँ पर डिफरेंस आता है तो आप इसको मिसमैच की वजह से कुछ भी गड़बड़ होती है तो आप इसको दोबारा से यहाँ पर करेक्ट कर सकते हैं। तो अब जो pension भुगतान की प्रणाली है उसमें जो मेन यहाँ पर हेड ऑफिस से पे एंड अकाउंट ऑफिस और पे एंड अकाउंट ऑफिस से सीपीओ और सीपीओ से फिर बैंक में जो डाटा जाता था अब डायरेक्टली यहाँ पर बैंक को फॉरवर्ड कर दिया जाएगा, जिससे pension भुगतान में ज़्यादा देरी नहीं लगेगी। तो we hope अब हमारे pension जितने भी हैं फ्रेश pension केसेज हैं या फिर रिवाइज pension केसेज हैं जिनकी अभी तक उनको रिवाइज भी इश्यू नहीं हुए हैं, उनको जल्द ही इसका फ़ायदा मिलेगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।